एक मिनट रुको जरा। जिन जिन लोगों को लग रहा है कि ये सेशन कुछ ऐसा है जहां पे कुछ जड़ी बूटी मिल जाएगी या कुछ ऐसी सीक्रेट रेसिपी मिल जाएगी जिससे कि 180 में 180 स्कोर हो सकता है, प्लीज मैं आप लोगों को अभी से बता रहा हूं, ये सेशन आपके लिए नहीं है। ये सेशन उन लोगों के लिए जो जेन्युइनली 180 ऑन 180 स्कोर कर सकते हैं या करना चाहते हैं। मजाक नहीं है 180 ऑन 180 स्कोर करना। मैं पहले से ही एकदम क्लियर बता देता हूं आप लोगों को कि भाई अंदर से जब तक आपके एनर्जी फुल ऑन नहीं होगी तब तक 180 ऑन 180 स्कोर करना पॉसिबल नहीं है। तो सर क्या यह पॉसिबल भी है कि नहीं है? पहले तो इस सवाल का जवाब कर लेते हैं कि क्या सही में 180 में 180 लाना Physics में पॉसिबल है कि नहीं, क्योंकि अगर यह सवाल आपका आंसर नहीं होगा तो I don't think आप इस चीज में आगे बढ़ भी पाओगे। तो भाई ये जेन्युइनली पॉसिबल है, ये जेन्युइनली पॉसिबल है। कुछ डेटा पॉइंट्स बताता हूं 2023 पेपर के बारे में। 2023 में, 2023 के एग्जाम में NEET में 700 के ऊपर ग्रेटर देन 700 तकरीबन 211 बच्चे थे, तकरीबन 211 बच्चे थे, जिसमें से अराउंड 55 स्टूडेंट्स, अराउंड 55 स्टूडेंट्स श्री चैतन्य के हैं। अब मैं ये फिगर आप लोगों को इसलिए बता रहा हूं कि भाई 700 के ऊपर नंबर कोई ला रहा है ना, तो उसमें से मैक्सिमम जनता के 180 ऑन 180 है केमिस्ट्री में और Physics में। समझो इस चीज को, ये दो सब्जेक्ट्स जो कि लोग बोलते हैं कि इसमें 180 ऑन 180 नहीं आ सकते, मैं आपको बता सकता हूं श्री चैतन्य के 55 बच्चे में से अराउंड 20 टू 25 स्टूडेंट्स के 180 ऑन 180 Physics में हैं, मैं खुद जानता हूं। बोरा वरुण चक्रवर्ती जिसने NEET 2023 में AIR 1 स्कोर की है, उसके परफेक्ट स्कोर है, he has a perfect score 720 on 720। तो पहली चीज तो क्या ये पॉसिबिलिटी है 180 ऑन 180 लाना कोई, अ, एक जादुई चीज है या फिर ये बस उन टॉपर्स के आ सकते हैं? नहीं, एक मेथड है। कोई जादुई मेथड है? जी नहीं, एक सटीक मेथड है जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, जिससे आप Physics में 180 ऑन 180 ला सकते हो। जी हां, आप ला सकते हो। तो सबसे पहला जो सवाल आना चाहिए कि क्या यह पॉसिबल है कि नहीं है, तो मैं आप लोगों को बता चुका हूं, हां ये पॉसिबल है। और ट्रेंड के अनुसार देखते हो यही समझ में आ रहा है, इस बार का कंपटीशन आप सभी लोगों ने देख लिया, 650 लाना इस बार कैसे नंबर दे रहा था, और इसी के कंपैरिजन में पुराने सालों में चले जाओ 650 लाने वाला तो राजा होता था। 650 इस बार लाना कितना ज्यादा आपको कॉलेजेस नहीं मिल पाए यार, ये सोचो 710 नंबर पे आपका एम्स दिल्ली क्लोज हो गया, 710 नंबर पे बहुत सारे लोगों को तो शायद एम्स दिल्ली मिला ही नहीं।
तो कंपटीशन नेक ब्रेकिंग है और 180 और 180 Physics स्कोर करना ही हमारा एम होना चाहिए। अब ये चीज होती कैसी है सर? क्या जादुई फॉर्मूला है क्या इसके लिए? कोई जादुई फॉर्मूला नहीं है, कोई जादुई फॉर्मूला नहीं है, सिंपल स्ट्रैटेजी है जिस स्ट्रैटेजी को आपको फॉलो करना है। तो आओ सर वो स्ट्रैटेजी डिस्कस करते हैं, आओ वो डिस्कस करते हैं। स्ट्रैटेजी कुछ इस तरीके की है कि आप कहीं पे भी पढ़ रहे हो, आप कहीं पे भी पढ़ रहे हो, आप हो सकते हैं Infinity Learn पे पढ़ रहे हो, आप कहीं और पढ़ रहे हो, आपके कोई एक रेगुलर टीचर है जिनको आपने गुरु मान लिया है। देखो गुरु तो एक हमेशा होना चाहिए, आपको गुरु एक मानना ही पड़ेगा, वरना आप 180 क्या 160, 150 लाना भी भूल जाओ। आपको एक गुरु तो मानना पड़ेगा। आपके एक गुरु है, वो आपसे, आप उनसे क्लासेस लिए जा रहे हो, तो आपको यह इंश्योर करना है कि आपकी एक क्लास भी मिस नहीं होनी चाहिए, एक क्लास भी मिस नहीं होनी चाहिए। रेगुलर क्लासेस अटेंड करना है, सबसे मस्ट तो यह है। इसके बिना तो आप सोचना भी मत, 180 क्या 150 सोचना भी एक गुनाह है। आप रेगुलर क्लासेस अटेंड नहीं कर रहे हो। इवन कुछ बच्चों का यह कहना रहता है कि सर हम लाइव ना देख के हम रिकॉर्डेड देख लेते हैं, मत करो। तीन जगह अलग-अलग चीजें देखने से बेटर है एक को फॉलो करो, लेकिन डेडिकेटेडली फॉलो करो। कोई भी टीचर, कोई भी एक्सपीरियंस फैकल्टी आपका बुरा नहीं चाहेगा और उसका एक्सपीरियंस इतना इंश्योर कर देगा कि आप 180 और 180 ला सको, लेकिन आप अपने एंड से, अपने एंड से क्या पूरा एफर्ट डाल रहे हो कि नहीं डाल रहे? अगर आप पूरा एफर्ट डाल रहे हो अपने एंड से तो फिर भैया काम हो सकता है, नहीं डाल रहे तो प्रॉब्लम है। तो सबसे पहला पॉइंट तो है रेगुलर क्लास अटेंड करना। मैंने टॉपर से बात की है, श्री चैतन्य के टॉपर से बात की है, उन्होंने एक चीज सब में कॉमन थी, उन्होंने एक क्लास मिस नहीं की। अपने 2 साल की प्रिपरेशन में इलेवेंथ और ट्वेल्थ में उन्होंने एक क्लास मिस नहीं की। सोचो इस चीज को, बीमारी सब होता है सबको, सब बीमार भी होते हैं, सब किसी दिन अच्छा नहीं फील करते, सब किसी दिन बुरा फील करते हैं, डिमोटिवेट हो जाते हैं, लेकिन उन्होंने क्लासेस कभी मिस नहीं की। तो रेगुलर क्लासेस तो जाना मस्ट है। हम यहां बात 180 और 180 की कर रहे हैं, हम 150, 140, 130 की बात नहीं कर रहे हैं। दूसरी चीज एनसीईआरटी रीडिंग। सबने एक चीज मुझे कॉमन बताई, सर हर क्लास के बाद मैं जाता था एनसीईआरटी का वो पूरा चैप्टर पढ़ता था। एनसीईआरटी पहले नहीं पढ़ता था, एनसीईआरटी पहले पढ़ना भी मत। क्लास अटेंड करो, क्लास अटेंड करने के बाद एनसीईआरटी रीड करो, देखो लर्निंग आउटकम कितना ज्यादा एनहांस हो जाएगा, सारी चीजें एक का एक, एक के बाद एक समझ में आने लग जाएंगी कि हाँ एनसीईआरटी में ये चीजें दी हैं और इनका क्या मतलब है। क्लास अटेंड कर लोगे, उसके बाद एनसीईआरटी रीड करोगे, लर्निंग आउटकम आपका नेक्स्ट लेवल पे होगा और ओवरऑल आपको एक एनसीईआरटी रिवीजन भी मिल जाएगा। और पूरा पेपर जब एनसीईआरटी से बन रहा है तो एनसीईआरटी को हम क्यों छोड़ें। तीसरी चीज सबसे इंपॉर्टेंट यह है कि आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन लगाने हैं मॉड्यूल से। मैं यहां पे कोई 3, 4, 5, 10 किताबें नहीं बोलूंगा। देखो NEET का पेपर है, मेरे को बहुत अच्छे से पता है क्या लेवल आएगा क्वेश्चंस का। वहां पे आपका ये लेवल चेक ही नहीं करते कि आपकी नॉलेज कितनी ज्यादा वास्ट है, वो आपकी स्पीड और एक्यूरेसी देना चाहता है, वो आपकी स्पीड और एक्यूरेसी देखना चाहता है, वो देखना चाहता है कि आप एक लिमिटेड टाइम फ्रेम में क्वेश्चन कर सकते हो कि नहीं कर सकते, आप 200 सवाल लगा सकते हो, देख सकते हो, क्या उन्हें एनालाइज कर सकते हो फटाफट, वो ये देखना चाहता है। तो आपको क्वेश्चंस लगाने हैं, आपको क्वेश्चंस क्लास में भी मिलते हैं, आपको होमवर्क तो लगाना है, साथ ही साथ आपको मॉड्यूल मिला होगा, आप जिस भी क्लास में वहां मिला होगा। अगर मान लो आप क्लास में नहीं भी हो, आप क्लास में नहीं भी हो तो आपको बहुत सारी किताबें मिलेंगी, उसमें से कोई एक उठा लो, हर किताब बढ़िया है, कोई बुरी नहीं होती। एक किताब उठा लो कोई भी बढ़िया सी और उसके सवाल लगाओ, लेकिन आपको प्रैक्टिस करने हैं। डेली आपका टारगेट होना चाहिए कि भाई जिस दिन मैं Physics पढ़ रहा हूं उस दिन मैं एटलीस्ट 50 से 60 सवाल लगाऊंगा। सवाल नहीं लगाऊंगा तो प्रॉब्लम होगी, सवाल आपको खुद ही लगाना पड़ेगा। आप हर सवाल के लिए दूसरों पर डिपेंडेंट नहीं हो सकते। आपको अपना दिमाग दौड़ाना पड़ेगा और समझना पड़ेगा कि इस सवाल को सॉल्व कैसे कर सकते हैं, क्या बेस्ट तरीका है, और अपनी कॉन्सेप्ट बिल्डिंग आपको डेवलप करती रहेगी। कॉन्सेप्ट बिल्डिंग एक यहां से होगी और एक यहां से होगी। यहां से जो कॉन्सेप्ट बिल्डिंग होगी प्रैक्टिस क्वेश्चन करके, वो इतनी स्ट्रांग होगी कि आप क्वेश्चन को समझ भी पाओगे और डिकोड भी कर पाओगे और वो अंडरस्टैंडिंग भी आपके अंदर डेवलप होती जाएगी। आपको सवाल को सॉल्व करने के 10 गलत तरीके पता चलेंगे जो कि एग्जाम में आप नहीं करोगे। आप अपनी सिली मिस्टेक से वर्क करोगे। मैं आपको बता नहीं सकता कितने फायदेमंद चीज है, लेकिन आपको क्वेश्चंस तो प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। चौथा जो है वो है आपका पीवाईक्यू एनालिसिस। NEET में अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का एनालिसिस नहीं किया ढंग से, अगर आपने हर एक चैप्टर उठाओ, हर एक चैप्टर के जितने भी टॉपिक्स हैं जैसे जैसे करते जा रहे हो उससे रिलेटेड पीवाईक्यूज आप गूगल पे भी पूछोगे तो भी आपको पीवाईक्यूज मिल जाएंगे। उन पीवाईक्यूज को सर्च करो, उन पीवाईक्यूज को सॉल्व करो, देखो कि किस टाइप के सवाल आते हैं। बहुत हैवी एंड सवाल करने की आवश्यकता नहीं है, जो एग्जाम में रेलेवेंट है उसी को पूछो। पीवाईक्यूज रिपीट होते हैं NEET में, कौन बोलता है नहीं रिपीट होते, फिर पूरे के पूरे NEET में रिपीट होते हैं। तो अगर मैं पीवाईक्यूज भी ढंग से कर लूं तो भी मेरा एक particular portion of my entire preparation अच्छा खासा चल सकता है। बात, बात मानो इस चीज को, पीवाईक्यू एनालिसिस करना बहुत ज्यादा जरूरी है। नेक्स्ट फीचर पे आए तो हैंड रिटन नोट्स। अब मैं इस पे तो बहुत ज्यादा गौर करूंगा कि भाई ये चीज, ये चीज, ये चीज और ये चीज, इन चारों को आपके हैंड रिटन नोट्स में होने चाहिए। इसलिए यहां पे प्रॉपर वाला बोला है, एक प्रॉपर नोट्स होने चाहिए, proper hand written notes. Proper hand written notes कौन से होते हैं? जिसमें बस क्लास का लिखा रहता है, जिसमें बस गुदागादी होती है? जी नहीं, आपके रेगुलर क्लासेस के नोट्स तो होने ही चाहिए, साथ ही साथ आप एनसीईआरटी पढ़ रहे हो, क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हो, पीवाईक्यू कर रहे हो, इसको पढ़ने के बाद, इसमें सवाल सॉल्व करने के बाद आप कई जगह महसूस करोगे कि यार ये कॉन्सेप्ट मेरा वीक है, यह सवाल, ये सवाल में एक अच्छा कॉन्सेप्ट है जो कि शायद मेरे को नोट डाउन कर लेना चाहिए, कल को मेरे पास आए तो रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा जरूरी होगा। वो सब आप यहां पे डालोगे, वो सब आप यहां पे डालोगे। आपने रेगुलर क्लासेस के जो नोट्स बनाए, मीनवाइल आप किसी क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर रहे हो, आपको लगा यार ये बड़ा अच्छी चीज मिली, ये समझ में आए, इसको नोट डाउन कर लेता हूं। आपको रेगुलर क्लास में उस सेक्शन पे जाना है और वहां पे ऐसे बबल नोट्स बनाने हैं। ऐसे बबल्स बनाओगे और उन बबल में वो चीजें लिखोगे कि एक ये कॉन्सेप्ट भी है, ये भी याद रखना है मुझे। फ्रिक्शन से रिलेटेड 10 चीजें क्लास में पता चली, 20 चीजें हो सकता है आप क्वेश्चन के थ्रू समझोगे, उनको पेन डाउन करो। इसलिए हर चैप्टर के बाद मैं अपने रेगुलर क्लासरूम के बच्चों को भी बोलता हूं, हर चैप्टर के बाद आपको एटलीस्ट 10 से 15 पेजेस छोड़ने हैं, सबसे छोटे चैप्टर के लिए भी। उन 10 से 15 पेजेस में आप क्या भरने वाले हो, आप जो भी इंपॉर्टेंट कंटेंट ये सवालों को सॉल्व करके सब करके लिखोगे उसको आपको लिखना है। तो आपके हैंड रिटन नोट्स ऐसे होने चाहिए, मेरी बात हमेशा याद रखना, ऐसे होने चाहिए कि एंड मोमेंट पे इसी को बस रिवाइज करोगे और आपका काम हो जाएगा।
आपको इसको इतनी बार रिवाइज करना है, इतनी बार रिवाइज करना है। मैं अगर आपको काउंट बोलूं तो आपको कम से कम इस चीज को 40 से 50 बार रिवाइज करना है, 40 से 50 बार रिवाइज करना है, तभी जाके काम बन पाएगा, अन्यथा काम नहीं बनेगा। इसके बाद आता है भाई फॉलो करने वाला टाइम टेबल। एक टाइम टेबल आप लोगों को बनाना है, एक टाइम टेबल आप बनाओगे और ये टाइम टेबल फॉलो करने वाला होगा, जिसमें आपकी क्लासेस भी रहेंगी और क्लासेस के बाद आप कितना टाइम इन चैप्टर्स के क्वेश्चन को सॉल्व करने में या प्रैक्टिस करने में लगाओगे वो भी होना चाहिए। टाइम टेबल बस ऐसा नहीं होना चाहिए जो जिस दिन बना उसी दिन फॉलो हो, उसके अगले दिन से सब डब्बा गोल। ऐसा टाइम टेबल नहीं होना चाहिए। टाइम टेबल अपने हिसाब से बनाओ, मेरे बोले या किसी और के बोले हुए टाइम टेबल को फॉलो मत करो, क्योंकि यही दिक्कत होती है स्टूडेंट्स के साथ, किसी और के इन्फ्लुएंस में आके एक टाइम टेबल क्रिएट करते हैं जो कि उनसे खुद फॉलो नहीं हो पाता। आप अपने आप को सबसे बेहतर जानते हो, आप इतने बड़े हो चुके हो कि देश के सबसे टफ एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आप जानते हो कि आप किस तरीके से कितनी देर बैठ सकते हो। आप ट्राई एंड टेस्ट करो, लेकिन टाइम टेबल बनाओ, अपने आप को टाइम रेस्ट्रिक्टेड रखो, क्योंकि नीट समझ जाना एक गेम है स्पीड और एक्यूरेसी का। अगर आप टाइम टेबल बना के अपनी स्पीड और एक्यूरेसी को मेंटेन नहीं कर रहे हो तो आप कुछ गलत ही कर रहे हो। और इन सबके बाद आपको एक मॉक टेस्ट सीरीज ज्वाइन है, एक मॉक टेस्ट सीरीज एक बढ़िया इंस्टीट्यूट की ज्वाइन करना है। आप चाहो तो श्री चैतन्य ज्वाइन कर लो, आप चाहो तो कोई भी अदर आपको इंस्टीट्यूट अच्छा लगता है वो ज्वाइन करो, बट ये आपको करना है। इससे आपको और अच्छी इसलिए बोल रहा हूँ जिसपे आपको नेशनल लेवल का एनालिसिस मिले। किसी लोकल या छोटी इंस्टीट्यूट के फॉलो करने में प्रॉब्लम सिंपल सी ये है कि आप उसमें, आप उसमें एक एनालिसिस नहीं जान पाओगे ओवरऑल नेशनल लेवल का। नेशनल लेवल का अगर आपको एनालिसिस जानना, आपको जानना है कि आप कहाँ पे स्टैंड कर रहे हो, तो आपको एक मॉक टेस्ट सीरीज सॉल्व करनी पड़ेगी, आपको उसमें रैंक देखना पड़ेगा, तब जाके आप 180 ऑन 180 स्कोर करने के सोच सकते हो। तो ये सारे पॉइंटर्स अगर आपने फॉलो किए, कुछ भी नए नहीं है, ये कुछ भी नए नहीं है, इन सबको फॉलो करो, अपना एक टाइम टेबल बनाओ जिसमें आप दिन के 10 से 12 घंटे पढ़ रहे हो। अगर आप ये टाइम टेबल बनाते हो, अगर आप ये टाइम टेबल बनाते हो और इन सारी चीजों को फॉलो करते हो, तो 180 ऑन 180 लाना ट्रस्ट मी कोई मैजिकल चीज नहीं है। आपको बस अपनी गलतियों को काउंट, काउंट करना है, अपने नोट्स में प्रॉपरली उस चीज को देखते चलना है। एक स्मार्ट स्टूडेंट होगा, इन सारी चीजों को समझने के बाद यह भी समझ जाएगा कि मुझे ओवर द टाइम पीरियड करना यह है कि बस अपनी गलतियों को कम करते जाना है और गलतियों से समझना है कि मैं कैसे अपने स्कोर को इंप्रूव करता जाता हूँ। तो एक सेल्फ अवेयरनेस, एक स्वॉट एनालिसिस जिसे बोलते हैं स्ट्रेंथ वीकनेस का एनालिसिस आपको करते रहना है, करते रहोगे। 180 ऑन 180 कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, ट्रस्ट मी, आराम से आ सकता है, लेकिन अगर स्ट्रैटेजी प्रॉपर रही तो ही आएगा, वरना नहीं आएगा। और जाते जाते एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, भाई तुम हारो या जीतो, लेकिन एक चीज हमेशा इंश्योर करना कि you always should aim high, you always should aim high. इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। 180 ऑन 180 अगर आपका एम है तो हो सकता है आपके 170 160 आएँगे, that is not a bad score at all, that is not a bad score, but आपका एम 180 ऑन 180 ही होना चाहिए, ट्रस्ट मी ऑन दैट।
मैंने आपको तरीका तो बता दिया, और ये तरीका ही है जो सब फॉलो करते हैं। श्री चैतन्य के बच्चे भी यही तरीका फॉलो करते हैं, उन्होंने भी वही श्री चैतन्य के मॉड्यूल्स ही लगाए और किसी की बात नहीं सुनी। एक गुरु माना, उस गुरु से पढ़ा, मॉड्यूल लगाए, अपने गलतियों को समझते गए, उससे सुधार करते गए और स्कोर आप लोगों के सामने है। इस बार का स्कोर आप वैसे ही जानते हो श्री चैतन्य का क्या रहा। तो देखो यार, मैंने आपको छोटे कम शब्दों में और कम समय में ऐसी बातें बताई हैं जो शायद अगर आप समझ सको तो शायद 180 ऑन 180 स्कोर कर सकते हो, और ना भी कर पाए तो इस कोट को याद रखना, विन और lose but always aim high. आपकी जो एम होना चाहिए वो इतना ऊंचा होना चाहिए कि सामने वाला भी डर जाए, और हो सकता है शायद नहीं आए 180 और 180, बट अगर 180 टारगेट करोगे तो 170 160 तो आएगा ही आएगा। तो इसी के साथ इस वीडियो को क्लोज करेंगे। आई सपोज मेरा जो एजेंडा था मैंने आप लोगों को दे दिया है, एंड प्लीज इन चीजों को फॉलो करना। और भी आप कोई सजेशंस देना चाहो या आप चाहते हो मैं और किसी चीज पे आपकी हेल्प करूं, कमेंट्स में अपने व्यूज बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then tata bye bye and thank you all of you.